Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर की सीरीज चला रही हूँ। ये सीरीज नंबर थ्री है। दोस्तों, पिछले वर्षों में जितने भी क्वेश्चन जिस जिस टॉपिक से पूछे गए हैं उन सभी टॉपिक्स के क्वेश्चंस मैं बता रही हूँ, यानी टॉपिक वाइज मैं क्वेश्चन बता रही हूँ। जैसे कि अभी कंकाल तंत्र या हड्डियों या जोड़ों से रिलेटेड चल रहा है, तो हर एक टॉपिक से जो जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं आज तक में, चाहे K V S, N V S, T G T, P G T, L T, जो भी एग्जाम्स हुआ हो, सब में से सभी क्वेश्चन को छांट करके इस वीडियो को बनाया जा रहा है। तो दोस्तों, आप प्रैक्टिस बस करते रहिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि प्रथम कशेरुका को कहते हैं, क्या कहते हैं? अक्ष, मेरुदंड, एटलस, परसुका, क्या कहते हैं? तो प्रथम कशेरुका को क्या कहते हैं? एटलस। दोस्तों, जैसा कि हमारा जो रीढ़ की हड्डी होता है उसमें कुल तैंतीस हड्डियां होती हैं। बच्चों में तैंतीस और वयस्क होने पर छब्बीस बच जाती हैं, वयस्कों में छब्बीस। बट जो हमारे इसमें से हमारे गर्दन में यानी सर्वाइकल में सात कशेरुका होती हैं और वक्ष यानी कि थोरेसिक में बारह होती हैं, कटी यानी लंबर में पाँच और सेक्रल पाँच होती हैं जो वयस्क होने पर एक बन जाती हैं, कॉक्सिजियल चार होती हैं जो वयस्क होने पर एक बन जाती है। तो बच्चों में तैंतीस और बड़े वयस्कों में छब्बीस कशेरुकाएं होती हैं, जिनमें से दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि प्रथम कशेरुका कौन होती है? तो प्रथम कशेरुका जो हमारे होता है जिस पर एटलस होता है, जिस पर हमारा खोपड़ी सधा होता है, जो जिस पर हमारा खोपड़ी सधा होता है, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, प्रथम कशेरुका एटलस है एंड द्वितीय अक्ष, अक्ष है, जिस अक्ष पर, एक्सिस पर हमारा एटलस जो है सधा रहता है और उसी एटलस पर हमारा खोपड़ी सधा रहता है। तो प्रथम बहुत लोग एक्सिस को लगा देते हैं, तो प्रथम एटलस है, इसको ध्यान में रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस प्रकार का तंतु एक दूसरे तंतु को जोड़ने में सहायता करता है? तो जोड़ना यानी कनेक्ट होना, तो एक दूसरे तंतु को जोड़ने में सहायता कौन करता है? Connective tissue.
दोस्तों संयोजी ऊतक या कनेक्टिव टिश्यू के तंतु शरीर के विभिन्न भागों को एक दूसरे से जोड़ते हैं। ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे लिगामेंट्स हो गया, टेंडन हो गया। जैसे लिगामेंट्स हमारे दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, हमारे ज्वाइंट्स पर दो हड्डियों को जोड़ने का काम कौन करता है? लिगामेंट्स करता है। एंड दोस्तों जो हमारा आ, हमारे मांसपेशियों को, हमारे स्केलेटल मसल्स को यानी रेखित पेशियों को हड्डियों से जोड़ने का काम कौन करता है? तो टेंडन करता है। इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव अस्थि का मुख्य तत्व क्या है? जैसा कि आप सबको पता है मानव अस्थि का मुख्य तत्व क्या है? कैल्शियम है। मुख्य तत्व क्या है? कैल्शियम है। मनुष्य की अस्थियों में कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, फ्लोराइड तत्व मुख्य रूप से पाए जाते हैं, परंतु इनमें कैल्शियम सबसे प्रमुख होता है दोस्तों। यह अनेक रूपों जैसे कि calcium phosphate, calcium bi, calcium carbonate, calcium fluoride में पाया जाता है। दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ कि जो कंपोजिशन ऑफ बोन होता है, जो हमारा बोन होता है वह 25% वाटर से एंड 75% सोल्यूब मटेरियल यानी कठोर पदार्थ से बनता है। और जो 75% सोल्यूब मटेरियल यानी कि कठोर पदार्थ होता है उसमें से 30% ऑर्गेनिक यानी कार्बनिक पदार्थों से और 45% इनऑर्गेनिक यानी अकार्बनिक पदार्थों से। कार्बनिक पदार्थों में जैसे कि हमारा मुख्यतः आसीन प्रोटीन, म्यूकोप्रोटीन, किरोटीन के कारण बनता है। इसके कारण हड्डियों में फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहती है। जो अकार्बनिक पदार्थ होता है उसमें calcium, phosphorus, potassium, sodium, chloride आदि मात्रा 45% पाया जाता है। तो ये पूछा जाएगा कि हड्डियों में कितना परसेंट जल पाया जाता है, वाटर पाया जाता है तो 25%, कितना परसेंट कठोर पदार्थ पाया जाता है तो 75%, कितना कार्बनिक पदार्थ पाया जाता है तो 30%, कितना अकार्बनिक पाया जाता है 45%। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व कौन सा है? तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? Calcium phosphorus. दांतों और हड्डियों में कौन सा पदार्थ पाया जाता है? Calcium phosphorus. कैल्शियम फास्फोरस हड्डी हड्डी एवं दांतों के निर्माण में बहुत सहायक होती है। इनकी कमी से अस्थि और दंत संबंधी बीमारियां हो जाती हैं। कैल्शियम जो होता है दोस्तों, ये और कैल्शियम काम करता है। रक्त जमने और पेशियों के कसाव की प्रक्रिया में भी हमारा कैल्शियम काम करता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। कैल्शियम दूध या दूध से तैयार खाद्य पदार्थों में मिलता है, तो रक्त को थक्का जमाने में कैल्शियम भी काम करता है। और विटामिन के तो काम करता है, फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन और प्लेटलेट्स ये सब भी काम करता है। नेक्स्ट है, कैल्शियम और फास्फोरस मुख्यतः सहायक हैं। किसमें सहायक हैं? हमारे हड्डी निर्माण में सहायक हैं।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी प्रकार का, मैं उसी जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं मैं सबको रख रही हूँ कि जो आपको समझने में आसानी हो कि किस प्रकार का पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कैल्शियम की आवश्यकता शरीर में इस कारण होती है, किस कारण होती है? इन सभी ऑप्शन से चूँकि बताइए। तो हड्डियों एवं दांतों को मजबूत करने हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अस्थि में कौन सा लवण सबसे अधिक पाया जाता है? तो कौन सा लवण सबसे अधिक पाया जाता है? Calcium phosphate. कैल्शियम फॉस्फेट जो है लवण सर्वाधिक पाया जाता है। हड्डी का कड़ापन कैल्शियम नामक तत्व के कारण ही होता है। अस्थि ठोस, कठोर, मजबूत संयोजी ऊतक होता है होता है। मनुष्य की अस्थियों में कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, फ्लोराइड तत्व प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। बार बार यही क्वेश्चन पूछा है दोस्तों हर एग्जाम्स में कि हड्डी में कौन सा लवण सबसे अधिक पाया जाता है, तो कैल्शियम फास्फेट पाया जाता है। हड्डी का कड़ापन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड्डी का कड़ापन किस तत्व के कारण होता है? जैसा कि मैंने अभी बताया है किस तत्व के कारण होता है, कैल्शियम के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ह्यूमरस हड्डी स्थित है कहाँ पे? हमारा ह्यूमरस हड्डी स्थित होता है जैसा कि आप सबको पता है दोस्तों, किसमें? अपर लिम्ब में। अपर लिम्ब में जो हमारे ऊपरी बाह, हमारे कोहनी के ऊपर जो हमारा हाथ का कोहनी होता है, कोहनी के ऊपर के जो हड्डी होती है जो हमारे कंधे से जुड़ी होती है, वो हमारा ह्यूमरस हड्डी होता है। ठीक है, अपर लिम्ब होता है ह्यूमरस हड्डी, अपर लिम्ब या ऊपरी बाह में कहिए होता है। जबड़े की हड्डी को, जबड़े की हड्डी को दोस्तों क्या कहते हैं? मैंडिबल बोलते हैं। इस सबको आपको याद रखना जरूरी है। और क्लेविकल किसे कहते हैं दोस्तों? जो हमारा कॉलर बोन होता है, जो हमारे गले के पास पतली पतली हड्डी जाती है स्टर्नम से जुड़े हुआ, स्टर्नम सीने के मध्य छाती की हड्डी को कहते हैं दोस्तों। जो स्टर्नम से बहुत सारी पसलियां हमारी बारह बारह जो जोड़ी दोनों तरफ जुड़ी रहती हैं। और फीमर जांघों की हड्डियां हैं जो हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी मानी जाती है, लंबी एवं सबसे भारी हड्डी हमारी शरीर की कौन मानी जाती है? फीमर मानी जाती है। उसको कभी कभी दोस्तों फीमर ना बोल के उर्वास्थि भी बोल देता है, इसलिए ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जांघ की हड्डी का नाम है, जैसा कि आपको अभी मैंने बताया कि जांघ की हड्डी का क्या नाम है? फीमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के चेहरे की सबसे मजबूत हड्डी का नाम बताइए, कौन सा है? मैंडिबल। मैंडिबल हमारे चेहरे की सबसे मजबूत हड्डी है। और सबसे बड़ी और भारी हड्डी कौन है? फीमर है, जांघ की। मानव शरीर में फेशियल हड्डियों की संख्या यानी चेहरों की कितनी हड्डियां होती हैं दोस्तों? चेहरे में चौदह हड्डियां होती हैं। और हमारे मस्तिष्क में कितनी होती हैं?
मानव शरीर के चेहरे में चौदह हड्डियां होती हैं और हमारे कान में कितनी होती हैं दोस्तों? छह हड्डियां होती हैं। कान में कितनी होती हैं? छह हड्डियां होती हैं। एंड हमारे खोपड़ी में कितनी होती है? क्रेनियल में आठ हड्डियां होती हैं। एंड हमारे कंठ में कितनी होती है? एक होती है। इन सबको मिला करके जो हमारे गले से ऊपर का भाग है इसको कपाल बोलते हैं, स्कल। स्कल में हमारा खोपड़ी, चेहरा, कान, कंठिका आ जाता है। कुल मिलाकर के पूरे स्कल में उनतीस हड्डियां हो जाती हैं। अलग अलग पूछेगा कि हमारे क्रेनियल यानी खोपड़ी में कितना होता है तो आठ, चेहरा में कितना होता है चौदह, कान में कितना होता है छह, और कंठिका यानी हाइट बोन जिसे कहते हैं, हमारे जो गले गले के पास निकला रहता है उसे कहते हैं कंठिका, कंठिका हड्डी कहते हैं दोस्तों, हाइट बोन। जिन्हें ये जो छह हड्डियां कान में होती हैं वो श्रवण क्षमता को कान में सुनने के काम करती हैं, आवाज उत्पन्न करने का काम करता है। एंड दोस्तों नेक्स्ट है स्टर्नम कहाँ पर होता है? स्टर्नम कहाँ पर होता है? जैसा कि स्टर्नम नाम सुन के आपको पता हो गया होगा कि स्टर्नम कहाँ पे होता है। हमारे छाती के बीचे बीच होता है, जिस जिसमें एक तरफ बारह पसलियां, दूसरे तरफ बारह पसलियां, कुल चौबीस पसलियां जुड़ी रहती हैं। तो स्टर्नम कहाँ पे होता है दोस्तों, इस ऑप्शन में से बताइए, तो वक्ष में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्टर्नम को उरोस्थि भी कहा जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि उरोस्थि भाग है, किसका भाग है? तो वक्ष कशेरुक का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हमारे शरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी अस्थि है, तो इस क्वेश्चन में आप बताएंगे इस ऑप्शन में सबसे लंबी अस्थि कौन है? तो इसमें फीमर ना दे करके उर्वास्थि बोला है दोस्तों, इसलिए बताती हूँ कि फीमर को उर्वास्थि भी बोला जाता है। तो सबसे लंबी अस्थि क्या है? फीमर या उर्वास्थि। सबसे लंबी भी है, सबसे भारी भी है, ये ध्यान में रखिएगा, कई बार इस क्वेश्चन को पूछा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव के मोटापे का मुख्य कारण क्या है? अस्थि ऊतक में वृद्धि है कि पेशी ऊतक में कि वसी ऊतक में वृद्धि कि उपयुक्त सभी है? इसका सही स्थल है, सही उत्तर है वसीय ऊतक में वृद्धि। हमारे शरीर में वसीय ऊतक की वृद्धि हो जाती है तो हम मोटापा के शिकार हो जाते हैं। वसी पदार्थों का अत्यधिक सेवन करने से मोटापे का प्रमुख कारण वही होता है। आजकल मोटापा आधुनिक समाज की एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव खोपड़ी में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? ये वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको आप सबको पता है बट इसमें गलती कर जाते हैं। मानव खोपड़ी यानी स्कल में, स्कल बोलेगा तो पूरा हम देखेंगे, अपना चेहरा, कान, कंठिका, खोपड़ी सब देखेंगे। ओनली खोपड़ी बोलेगा क्रेनियल, तब अलग अलग देखेंगे। तो यहाँ पे स्कल बोला है, इसमें आपको चेहरा, कान, कंठिका, खोपड़ी सब देखना है। तो स्कल में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो कुल दोस्तों उनतीस होती है, लेकिन यहाँ पे उनतीस दिया नहीं है तो अट्ठाईस इसमें सही होगा।
ठीक है, आठ खोपड़ी की, चेहरा चौदह, कान छह, कंठिका यानी हाइट बोन एक, कुल मिलाकर के उनतीस होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खोपड़ी यानी खोपड़ी हड्डी यानी स्कल बोन की अस्थि संधि को क्या कहते हैं? जैसा कि मैं पिछले वीडियो में पार्ट टू में बताई हूं कि खोपड़ी की संधि को क्या बोलते हैं। जो हमारी खोपड़ी का जोड़ होता है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम सूचर बोलते हैं, सूचर। ये अचल संधि में आता है। जैसा कि दोस्तों हमारे शरीर में जो ज्वाइंट्स होता है, संधियां होता है, तीन प्रकार की होती हैं, अचल, चल, अर्धचल, तीन प्रकार की होती है, जिसमें से अचल संधि हमारे खोपड़ी में पाई जाती है और दांतों में पाई जाती है। अर्धचल संधि हमारे रीढ़ की हड्डी में पाई जाती है। एंड दोस्तों जो चल संधि होती है वो छह प्रकार की होती है, जैसा कि मैं पूरे डिटेल में बता चुकी हूँ पिछले वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हड्डी जाइगोमेटिक किसमें मौजूद होती है? जाइगोमेटिक दोस्तों हमारे खोपड़ी में मौजूद होती है। यह मानव खोपड़ी में जाइगोमेटिक हड्डी एक युग्मित अनियमित हड्डी होती है और जो maxilla, temporal bone, sphenoid bone और ललाट हड्डी यानी फ्रंटल बोन से जुड़ी रहती है। तो ये आप ख्याल रखिएगा कि जो जाइगोमेटिक बोन है वो हमारे खोपड़ी में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है? जैसे हमारे कान की हड्डी सबसे छोटी हड्डी है स्टेपीज। हमारे कान में कौन कौन सी हड्डियां पाई जाती हैं? मैलियस, इनकस और stapes. Miss, M I S, miss, याद कर लीजिए, आपको याद हो जाएगा। मिस, एम से मैलियस, ई से, आई से इनकस एंड एस से स्टेपीज। तो हमारे मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो स्टेपीज होती है। यह कहाँ पाई जाती है? तो हमारे कान में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मानव शरीर में हड्डियों को आधार पर वर्गीकृत किया गया है। यहाँ पे आपको खाली स्थान भरना है। मानव शरीर में हमारे हड्डियों को किसके आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो आकार और आकृति के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। सही आंसर क्या होगा? आकार और आकृति के आधार पर मानव शरीर के हड्डियों को वर्गीकृत किया गया है। तो कौन कौन से कितने भागों में दोस्तों, ये भी पूछ देता है कि आकार और आकृति के आधार पर हड्डियों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो पांच भागों में। कौन कौन से? Long bone, short bone, flat bone, irregular bone, sesamoid bone.
लॉन्ग बोन में हमारे हाथ पैरों की लंबी लंबी अस्थियां आती हैं, जैसे कि humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula. इन्हीं लंबी अस्थियों के बीच में हमारा अस्थि मज्जा यानी red bone marrow and W B C के कणों का निर्माण होता है दोस्तों। एंड फ्लैट शॉर्ट बोन में हमारा टार्सस एंड कार्पस, हमारे कलाई की अस्थि जो कार्पस होती है, एंड हमारे जो टखने की पैर की हड्डी होती है टार्सस, कार्पस एंड टार्सस हड्डियाँ होती हैं शॉर्ट बोन में। एंड तीसरा होता है फ्लैट बोन यानी चपटी आकार की होती है, यह हमारे कपाल, पसलियाँ और स्कैपुला में होती है। एंड चौथा होता है इरेगुलर बोन यानी अव्यवस्थित ढंग का, बेडौल ढंग का, ये हमारे चेहरे और रीढ़ की हड्डियों में पाई जाती हैं। पांचवा होता है सीजोमॉइड या कंडरास्थि बोन, तो ये हमारे जोड़ों की हड्डी पर पाई जाती है, जैसे कि हमारे पटेला हो गया, पटेला, ये हमारे सीजोमॉइड बोन बोन में आ जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों कि अग्रबाहु यानी फोर आर्म, जो हमारा अग्रहाथ होता है, कि दो संधित अस्थियां क्या कहलाती हैं? दो संधित अस्थियां यानी आर्टिकुलेटेड बोन क्या कहलाती हैं? तो दो संधित अस्थियां कौन कौन सी होती हैं हमारे अग्रबाहु में? ऑप्शन में से ये ध्यान आपको देना है। वर्टिब्रा तो हमारे पीछे होता है, रीढ़ की हड्डी, टिबिया फिबुला हमारे पैर में होता है, एटलस हमारे रीढ़ की हड्डी का सबसे पहला बोन है। तो अपने से सोचिए कौन हो सकता है, तो रेडियस अल्ना। इस तरीके से भी आपको उत्तर ढूंढना पड़ेगा, अगर नहीं आएगा तो इस तरीके से आप तीन ऑप्शन गलत होगा तो एक ऑप्शन सही हो ही जाएगा। तो यहाँ पे तो आप सबको आता है कि अग्रबाहु की दो संधित अस्थियां क्या कहलाती है, तो रेडियस अल्ना, जो हमारे अंगूठे तर, अंगूठे की तरफ से अस्थि जाती है और कोहनी पे जाके मिलती है वो रेडियस होती है। जो हमारे छोटी उंगली की तरफ से जाके कोहनी पे मिलती है वो अल्ना होती है। कौन सी हड्डी पैर का एक हिस्सा नहीं है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी हड्डी पैर का एक हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों आप ध्यानपूर्वक देखिए और तुरंत उत्तर दीजिए, कौन सी हड्डी हमारे पैर का हिस्सा नहीं है? तो जैसा कि दोस्तों प्रगंडिका यानी ह्यूमरस किसमें पाया जाता है? हमारे हाथ में पाया जाता है, ऊपरी बाहु में। तो ये तो हमारे पैर का हिस्सा नहीं है, पहले ही पता चल गया। जबकि फिबुला, टिबिया, फीमर ये हमारे पैर का हिस्सा है। तो कौन आंसर सही होगा? तो प्रगंडिका यानी ह्यूमरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी ऊपरी बांह की हड्डी है? इसमें बताइए दोस्तों कौन सी ऊपरी बांह की हड्डी है? मैलियस जो कि हमारे कान में पाया जाता है, ट्रिपेजियम हमारे हाथ में पाया जाता है हमारे अंगूठे के पास, एंड जम्बिका ये नहीं पाया जाता है हमारे हाथ में, या ऊपरी बाहु में पूछा है दोस्तों तो ऊपरी बाहु में कौन सा पाया जाता है? नेक्स्ट है आपका आ, सही उत्तर है प्रगंडिका, इसको ह्यूमरस बोला जाता है दोस्तों। इसलिए आप इंग्लिश वर्जन को वहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा तो इंग्लिश वर्जन दिया रहेगा, तो उसको देखकर ही आप आंसर टिक करिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे प्रगंडिका लिखा है तो सबको प्रगंडिका समझ में नहीं आएगा, जबकि इंग्लिश वर्जन में वहाँ ह्यूमरस दिया रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अंशफलक यानी स्कैपुला अस्थि स्थित होती है कहाँ पे स्थित होती है दोस्तों? स्कैपुला यानी हमारे कंधे की हड्डी को स्कैपुला बोला जाता है, अंशफलक। तो ये कहाँ पे स्थित होती है? ऊपरी पीठ में। कहाँ होती है? ऊपरी पीठ में। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा, पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव अस्थि पंजर के घुटने, हाथ और पांव में पाई जाने वाली अस्थियां कहलाती हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको की पॉइंट पकड़ना है, चार ऑप्शन दिया हुआ है और क्वेश्चन है कि मानव अस्थि पंजर के घुटने, हाथ और पांव में पाई जाने वाली अस्थियां कहलाती हैं। तो यहाँ पे दोस्तों घुटना शब्द आया है, यहाँ पे आपको की पॉइंट देखना है, हाथ पैर आपको नहीं देखना है। आपको घुटना शब्द आ गया यानी कि जोड़ों की बात कह रहा है। अभी मैंने बताया कि अस्थियों के वर्गीकरण में जोड़ों की ज्वाइंट्स पे जो हड्डियां पाया जाता है उसे किस प्रकार का हड्डी कहते हैं? सीजोमॉइड बोन या कंडरास्थियां बोला जाता है। इसलिए आप ध्यानपूर्वक देखिएगा, सीजोमॉइड, सीसोमॉइड बोन या कंडरास्थियां बोला जाता है जोड़ों पर जो हड्डियां पाई जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, घुटने की परिवर्तनीय अस्थि को कहते हैं। क्या कहते हैं? हमारे घुटने पर कौन सी कटोरे नुमा अस्थि पाई जाती है दोस्तों, जो हमारे घुटने को मोड़ने में, इधर उधर करने में बहुत अच्छे से काम करती है? तो क्या नाम है उसका? पटेला। पटेला दोस्तों, अगर पटी, पटेला अस्थि दुर्घटना होने पर या अन्य किसी कारणवश अगर यह क्षतिग्रस्त हो जाती है तो प्रतिस्थापन या परिवर्तित रिप्लेसमेंट किया जा सकता है। इसका प्रतिस्थापन भाग प्रायः मानव निर्मित होता है, मतलब कि यहाँ पे कृत्रिम चीज लगाया जा सकता है, जो कि आजकल बहुत ही सुगमता हो गया है, जो कि मजबूत प्लास्टिक से बना होता है, वहां पे उसी आकार का बना दिया जाता है जब आपका क्षतिग्रस्त हो गया तो। नेक्स्ट है दोस्तों कि स्टर्नम हड्डी तो आप जान ही गए हैं कहाँ पे होता है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर में लंबी हड्डियों का कार्य क्या होता है? जो हमारे शरीर में लंबी हड्डियां होती हैं वो क्या कार्य करती हैं? तो दोस्तों लंबी हड्डियां जो होती हैं वो शरीर में लीवर के रूप में कार्य करती हैं।
लीवर के रूप में कार्य करती हैं। और क्या क्या कार्य करती हैं हमारी लंबी अस्थियां? ये हमारे शरीर को ढांच सहारा देती हैं, भीतरी अंगों को सहारा देती है, जितने भी भीतरी अंग हैं इसी से सुरक्षित रहते हैं। और यह उत्पत्ति और रख रखाव, उत्पत्ति रख रखाव मरम्मत भी करती है। उत्पत्ति यानी रेड बोन मैरो एंड जितने भी रक्त के कणों हैं उनका निर्माण करती है, मज्जा का संग्रह भी करती है, कोशिकाएं भी उत्पन्न होती हैं और अस्थि पंजर की मांसपेशियों को जोड़ने के लिए सतह बनाती है। ये सारे काम है हमारे हड्डियों का। तो लंबी हड्डियों का कार्य मुख्यतः क्या है? लीवर के रूप में ये कार्य करते हैं। तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है दोस्तों। नेक्स्ट है आपका, तो दोस्तों यहाँ पे आपका हड्डियों से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस पिछले ईयर में जितने भी पूछे गए हैं, ये दो पार्ट मिला के पार्ट टू एंड पार्ट थर्ड में समाप्त होता है। एंड नेक्स्ट पार्ट में मांसपेशी तंत्र से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए जाएंगे जो आपकी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो दोस्तों आज बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में और होगा। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों। एंड आपको कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। दोस्तों आप रेगुलर इन सभी वीडियोज़ को वॉच करते रहिए, क्योंकि इंतज़ार करने वाले को सिर्फ इतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ जाते हैं। रेगुलर बेसिस पे आज के कंपटीशन के दौर में आप तैयारी करते रहेंगे तभी आपको सफलता मिल सकती है। जब आप सोचेंगे कि हम फॉर्म भरे या तैयारी करें तो ऐसे बहुत लोग पड़े हुए हैं दोस्तों, क्योंकि बहुत लोग तैयारी करके बैठे हुए हैं। आज के कंपटीशन के दौर में इतनी सारी जनसंख्या हो गया है कि आप पहले से तैयारी नहीं करेंगे तो सफलता पाना बहुत ही मुश्किल है। पहले से तैयारी यानी कि रेगुलर बेसिस पे, ये नहीं कि आज पढ़े दो दिन नहीं पढ़े फिर पढ़े, ऐसे में कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए रेगुलर बेसिस पे आप रिवीजन करते रहिए, जो भी पढ़िए उसको रिवीजन जरूर करिए और मेरे चैनल पे बने रहिए और अपना सेल्फ स्टडी भी करते रहिए। तो दोस्तों डेली बेसिस पे आपको MCQ क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के मिलते रहेंगे। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसको नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।